नमस्कार नेपाली मित्रों, दोस्तों अब तक नेपाल विस्फोटक पदार्थों के लिए भारत पे डिपेंड था, लेकिन अब नेपाल स्वयं विस्फोटक पदार्थों का उत्पादन भारी मात्रा में करेगा।
ए विस्फोटक पदार्थको उत्पादन क्षमता यसपालि हामीले विकास निर्माणको लागि भनेर त्यसलाई हामीले सुन्दरी जल स्वयम्भू र सुनाखरी र भीमफेदीमा भएकोलाई हामीले त्यसलाई उत्पादन क्षमता बढाउँदै।
ये जो स्पीच है हमने आपको पूरी नहीं सुनाई, लेकिन इस स्पीच में ये जो लीडर है ये कहीं ना कहीं ये कह रहे हैं कि हम यानी नेपाली सेना बहुत जल्दी भारी मात्रा में विस्फोटक पदार्थों का उत्पादन करेगी, जिसका काम होगा नेपाल में पत्थर तोड़ना, सड़क निर्माण, टनल बनाना, यानी विकास के कामों के लिए यूज होगा। लेकिन दोस्तों आपको पता है कि जब जिस देश के पास विस्फोटक पदार्थ बनाने की ज़्यादा क्षमता हो जाती है तो वो देश बम भी बना लेता है भारी मात्रा में, क्योंकि प्रक्रिया दोनों की एक ही है। नेपाल विस्फोटक पदार्थ क्यों नहीं बना पाता है, क्यों भारत पे डिपेंड रहता है, इसके पीछे के क्या कारण हैं? जबकि नेपाल में पहाड़ और पत्थर बहुत ज़्यादा है, फिर भी नेपाल विस्फोटक पदार्थ नहीं बनाता, यानी बहुत कम बनाता था अब तक। इसका सीधा जवाब है विदेशी प्रतिबंध। नेपाल यूनाइटेड नेशन का सदस्य है और यूनाइटेड नेशन के रूल के तहत सभी देश विस्फोटक पदार्थ नहीं बना सकते। एक होता है तीव्र विस्फोटक पदार्थ, दूसरा होता है निम्न विस्फोटक पदार्थ। तो नेपाल जो अब तक बनाता था वो निम्न यानी कम विस्फोट वाले पदार्थ ही बनाता था, लेकिन अब जो बात चल रही है वो तीव्र विस्फोट पदार्थ बनाने वाली चल रही है, जिसे कि नेपाल भारत से खरीदता था। भारत ने कई बार प्रतिबंध भी लगाया कि नेपाल को हम विस्फोटक पदार्थ नहीं देंगे, क्योंकि भारत में भी विस्फोटक पदार्थ बैन है, चोरी छुपे ठेकेदार लोग इनका इस्तेमाल करते हैं। फिर नेपाल ने चाइना से मंगवाया। चाइना में विस्फोटक पदार्थ बैन नहीं है। यूनाइटेड नेशन के हिसाब से विस्फोटक पदार्थ क्लाइमेट को नुकसान पहुंचाते हैं, इसलिए विस्फोटक पदार्थ नहीं बना सकते, लेकिन फिर भी दुनिया बना रही है। इसके लिए भी यूनाइटेड नेशन की इजाज़त लेनी पड़ती है। नेपाल की जो जो भूमि है उस हिसाब से नेपाल में विस्फोटक पदार्थों की काफ़ी फैक्ट्रियां होनी चाहिए थी, क्योंकि जगह-जगह पहाड़ों को काट के रोड बनानी पड़ती है, कहीं टनल बनाने पड़ते हैं। प्लेन एरिया में पत्थर नहीं होते, ठीक, बहुत कम होते हैं। बिना विस्फोटक पदार्थों के भी सड़कें बन जाती है, लेकिन नेपाली जो भूमि है वहाँ विस्फोटक पदार्थों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। यानी नेपाल को पहले से ही विस्फोटक पदार्थ बना लेने चाहिए थे या उनमें महारत हासिल कर लेनी चाहिए थी। भारत पे डिपेंड रहना, चाइना पे डिपेंड रहना, ये तो एक मूर्खता वाली बात हो गई। सोचने वाली बात है कि नौवीं शताब्दी में चीन ने बारूद बना दिया था। बारूद भी एक विस्फोटक पदार्थ ही होता है।
हालाँकि भारत के प्राचीन ग्रंथ पढ़ेंगे तो उनमें विस्फोटक पदार्थों का उपयोग कई लड़ाइयों में हुआ है 2000 साल पहले 5000 साल पहले। यानी विस्फोटक पदार्थों का जो इतिहास है वो बहुत प्राचीन है। नेपाल जैसे देश में 1950 तक एक भी विस्फोटक पदार्थ बनाने की फैक्ट्री नहीं थी, सोचिए। और आज भी बारूद बनाने की फैक्ट्री नहीं है। नेपाल के पास में लगभग चौरासी तोपें मौजूद हैं, कुछ मोटार मौजूद हैं, उनके लिए भी विस्फोटक पदार्थ ही चाहिए, जो कि नेपाल स्वयं नहीं बनाता है, बल्कि भारत से या चाइना से खरीदता है। अब सोचने वाली बात है कि नेपाल जिस लोकेशन पे इस समय है, भविष्य में नेपाल के ऊपर भी एक बहुत बड़े युद्ध का खतरा मंडरा रहा है। भारत चीन के टकराव के कारण आने वाले समय में ऐसा होगा, या तो चीन को सर्जिकल स्ट्राइक नेपाल पे करनी पड़ेगी या भारत को करनी पड़ेगी। जैसा नेपाल में भारतीय भारत विरोध की बातें चल रही है, तो हो सकता है आने वाले समय में, जैसे ग्रेटर नेपाल की बातें नेपाल में चल रही है, तो हो सकता है आने वाले समय में जैसे पाकिस्तान में बहुत सारे संगठन मौजूद हैं जो कश्मीर को भारत से छीनना चाहते हैं और आए दिन उनका काम है झगड़ना, तो ऐसे हो सकता है ग्रेटर नेपाल को लेके एक ऐसी सेना नेपाल में बन जाए जिसका काम हो भारत विरोध करना, उसको फंडिंग करने वाले बहुत सारे देश मिल जाएँगे। ध्यान में रखिए, जैसे कश्मीर को लेके पाकिस्तान, कश्मीर आज़ाद करवाना है, पाकिस्तान में मिलाना है, इसको लेके पाकिस्तान में सौ से ज़्यादा आतंकी गुट बन गए और आए दिन वो आपस में लड़ते ही रहते हैं, कश्मीर को नहीं ले पाए। ऐसे ही नेपाल में धीरे धीरे करके ग्रेटर नेपाल की जो भावना है वो बहुत तेज होती जा रही है लोगों के दिमाग में, और हो सकता है इसे लेके कोई मुक्ति वाहिनी, ग्रेटर नेपाल मुक्ति वाहिनी का निर्माण हो, यानी ग्रेटर नेपाल की सेना बन जाए, क्योंकि वहाँ के लड़कों का जो मूड है वो है, अगर ग्रेटर नेपाल कोई सेना बनाता है तो बहुत सारे लड़के उसमें भर्ती हो जाएँगे। तब क्या होगा? तब भारत को मजबूरी में नेपाल पे सर्जिकल स्ट्राइक करनी पड़ेगी। और जब नेपाल पे सर्जिकल स्ट्राइक होगी तब नेपाल क्या करेगा? नेपाल तो स्वयं बारूद भारत से खरीदता है। देखिए, कश्मीर को आज़ाद कराने के लिए पाकिस्तान में या कश्मीर को पाकिस्तान का हिस्सा बनाने के लिए बहुत सारे आतंकी संगठन पैदा हुए। भारत उन आतंकी संगठनों पे सर्जिकल स्ट्राइक करता है तो पाकिस्तान की सेना उनके बचाव में आती है। लेकिन जैसा नेपाल का माहौल बन रहा है, आने वाले 10-15 साल में ग्रेटर नेपाल मुक्ति वाहिनी सेना नेपाल में बनेगी और भारत उस पर सर्जिकल स्ट्राइक करेगा। तब नेपाल क्या करेगा? सामने पे कोई भी देश आपके पक्ष में नहीं आएगा। कौन आ सकता है? थोड़ा अमेरिका प्रतिबंध लगाएगा भारत के ऊपर, वो भी उतनी ताकत नहीं है अमेरिका की। चाइना तो आएगा ही नहीं, क्योंकि भारत चाइना का, नेपाल के लिए भारत चाइना का भी आपस में नहीं लड़ेंगे।
इतना ज़्यादा सीमा पे विवाद हो गया तो भी भारत चीन के बीच एक गोली नहीं चली। हमारे कहने का इतना ही मतलब है कि नेपाल के पास में अपने बचाव के लिए अपनी तोपों को, अपने मोटार को फायर करने के लिए अपने देश में बारूद बनाना चाहिए। सुरक्षा, हथियार जो होते हैं वो सुरक्षा की गारंटी होती है। पाकिस्तान के पास एटम बम है, इसीलिए तो भारत पाकिस्तान पे हमला नहीं करता। और जब तक पाकिस्तान के पास एटम बम नहीं थे तो भारत पाकिस्तान में चार युद्ध हुए। भारत ने पाकिस्तान को तोड़ के बांग्लादेश एक अलग देश बना दिया। लेकिन उन्नीस सौ अट्ठानबे में पाकिस्तान के पास एटम बम आया, तब से भारत ने पाकिस्तान पे हमला नहीं किया, क्योंकि पाकिस्तान कहता है कि हमारा देश भले ही खत्म हो जाए, हम भारत पे एटम बम डाल देंगे। यानी हथियार जो होते हैं वो सुरक्षा की गारंटी होती है। अभी नेपाल सरकार विस्फोटक पदार्थ बनाने की ओर तेजी से काम कर रही है, लेकिन ये जो विस्फोटक पदार्थ हैं ये पत्थर तोड़ने के काम आएंगे, लड़ने के काम नहीं आएंगे। लड़ने वाले विस्फोटक पदार्थ बनाने की प्रक्रिया लगभग यही होती है, लेकिन कुछ चेंज उसमें जरूर होता है। नेपाल पहले से ही कहता है कि हम शांति देश है, और एक बार किंग वीरेंद्र नेपाल को शांति देश घोषित कराना चाहते थे, वो तो शुक्र हुआ कि भारत ने मना कर दिया, नहीं तो नेपाल शांति देश घोषित हो जाता। नेपाल के पास आज दस हजार सेना होती, क्योंकि शांति देश घोषित होने का मतलब होता है उस देश की सेना को कम कर देना अस्सी परसेंट से ज़्यादा। वो तो भारत ने मना किया कि भाई नेपाल को शांति देश घोषित नहीं होने देंगे, और उसमें नेपाली लोग नाराज होते हैं कि भारत ने ऐसा किया। अरे आपको नाराज नहीं होना चाहिए, खुश होना चाहिए कि भारत ने आपकी सेना बचा दी, नहीं तो उस इस समय आपके पास दस हजार से ज़्यादा सेना नहीं होती। शांति देश घोषित होने का मतलब तो आप लोग समझते ही नहीं है। नेपाल का रक्षा बजट पचास अरब नेपाली करेंसी है, यानी बहुत कम। तो दोस्तों नेपाल की कमियां हमने आपको बता दी कि नेपाल का रक्षा बजट भी कम है, नेपाल स्वयं अपने विस्फोटक पदार्थ नहीं बनाता है, उसके लिए भारत पे डिपेंड रहता है और फिर चाइना पे डिपेंड रहता है। धन्यवाद।